आशियाना उजाड़ देंगे साहब। कल उनके एक प्रशासन ऑर्डर कर दिया है, कल उनको हटा देंगे ऑर्डर, वो उनके पक्के मकान बने। दलित वर्ग के चालीस कम से कम 114 परिवारों के नोटिस मिल गए साहब।
ठीक है, आपने अपनी बात कह ली, आप अपने अपनी बात कह लिए, हाउस ने सुन लिया।
आपसे हाथ जोड़कर निवेदन सरकार से कि उनको रुकवाएं कल की तारीख में, और आज उनके लाइट के कनेक्शन काटे जा रहे हैं, दलित वर्ग के लोग हैं। कुल मिलाकर 114 परिवार, आपसे निवेदन है उसको रुकवाने की कृपा करें।
समाप्त करें महाशय। माननीय माननीय सदस्य माननीय श्री बृजेंद्र ओला।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मांग संख्या 21 पर सार्वजनिक निर्माण विभाग की डिमांड पर आज बहस है। मुझे बोलने का अवसर दिया, मैं सचेतक महोदय का बहुत आभारी हूँ। सभापति महोदय, 4 मार्च 2014 को रेवाड़ी से लेके फतेहपुर तक झुंझुनू जिला मुख्यालय को जोड़ते हुए एक नेशनल हाईवे की मंजूरी भारत सरकार ने जारी की। उस सड़क पर हरियाणा में राजस्थान के बॉर्डर तक लगभग फोर लेन का काम पूरा हो गया है और राजस्थान का बॉर्डर जहां शुरू होता पचेरी, वहां से लेके और झुंझुनू तक, झुंझुनू जिला मुख्यालय तक उस सड़क पर एक चम्मच भी डामर नहीं लगाई गई है। मैंने भारत के सड़क परिवहन मंत्री और राजमार्ग मंत्री जी को चिट्ठी लिखी। उन्होंने मुझे उत्तर दिया कि राज्य सरकार ने इस सड़क को चिड़ावा से लेके, झुंझुनू से लेके और पचेरी तक नेशनल हाईवे अथॉरिटी को हस्तांतरित नहीं किया गया है। मुझे समझ में नहीं आता कि आठ साल जिस सड़क को मंजूरी दिए हो गया, उसको अभी तक राज्य सरकार ने हस्तांतरित क्यों नहीं किया। मैंने मेरे स्तर पर जानकारी की तो राज्य सरकार का जो पिछला कार्यकाल था उसमें चिड़ावा से लेके पचेरी तक की सड़क को टोल के आधार पर बनवाया गया, उसको भी लगभग 11-12 साल हो गए हैं। उस कंसेशनर का कोई पैसा अगर वैसे तो है नहीं बकाया, क्योंकि ओवर वसूली उस पर हो गई है, है तो राज्य सरकार अपने बजट से उसको दे कर उस सड़क को जल्दी से जल्दी नाई को हस्तांतरित करे। एक तरफ हम जल जीवन में रोज़ बात करते हैं कि हमको 45 परसेंट ही दे रही है भारत सरकार, पिचानवे परसेंट क्यों नहीं दे, नब्बे परसेंट क्यों नहीं दे रही। इसमें तो शत प्रतिशत पैसा भारत सरकार खर्च करती है नेशनल हाईवे पर, हम उसका उपयोग नहीं कर रहे हैं। और झुंझुनू जिले को नेशनल हाईवे से जो लाभ मिलना चाहिए उससे वंचित कर रहे हैं। अगर ये सड़क बन जाती है नेशनल हाईवे के रूप में तो झुंझुनू जिला मुख्यालय सीधा दिल्ली से जुड़ जाएगा। न केवल जिला मुख्यालय दिल्ली से जुड़ेगा, बल्कि बल्कि डिफेंस के लिए भी एक अल्टरनेटिव रूट से, सेना सेना को सीमा पर भेजने के लिए उपलब्ध हो जाएगा। पर मुझे बहुत खेद के साथ ये कहना पड़ रहा है कि तीसरा बजट राज्य सरकार ने रख दिया और एक शब्द भी इसके बारे में इस बजट में चर्चा नहीं की गई है। ये बहुत बहुत पीड़ादायक स्थिति है। और ये सरकार, ये सड़क यूपीए सरकार की मंजूर की हुई है। लास्ट फेज था जब मार्च में ऑस्कर फर्नांडिस भारत के भूतल परिवहन मंत्री थे और उस समय मेरे पिताजी का देहांत हुआ तो उनको जो उनके पास विभाग था श्रम विभाग, वो भी उनको मिला। उन्होंने कर्टसी के नाते मुझे भी बुलाया कि भाई ओला साहब मुझे एक सड़क के लिए बहुत कहते थे, वो कौन सी थी? तो मैंने कहा साहब ये रेवाड़ी से लेके और फतेहपुर वाली ये सड़क थी। उसने, उन्होंने कृपापूर्वक उसको मंजूरी दी और हमारी सरकार अब आ गई तो उसके बाद भी उसके बारे में कुछ नहीं कर रही है, तो बहुत दयनीय स्थिति है। भारत सरकार पैसे दे रही है, आप पैसे ले नहीं रहे हैं। हरियाणा में चार फोर लेन बन गई, वहाँ से जो लोग हमारे हैं उनमें हीन भावना आ रही है कि एक तरफ तो हरियाणा है जिसमें फोर लेन बन गई और हमारे यहाँ टोल रोड है वो भी गड्ढों से भरी हुई है, उस पर हम काम चल रहे हैं। सभापति महोदय, इस बजट में तीन जिला झुंझुनू की सड़कों की घोषणा की गई है। अच्छी बात है, बननी चाहिए, पर एक सड़क जो बहुत महत्वपूर्ण है, चिड़ावा अडावता सुल्ताना, जिससे जो एक सड़क घोषित की गई है चनाना और बबाई, उसका लाभ अगर चिड़ावा से सुल्ताना तक वो सड़क नहीं बनेगी तो उसका लाभ बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। जो चिड़ावा बहुत इम्पोर्टेंट टाउन है और ज़िले का जो दक्षिणी भाग चिड़ावा तहसील से जो चिड़ावा शहर से जो दक्षिण की तरफ से सड़कें आती हैं, चाहे गुडा से आए, चाहे खंडेला से आए, चाहे नीमगा थाना से आए, चाहे आपकी उदयपुरवाटी से आए, चाहे आपकी दूसरी ये बड़ुंदा से आए, चाहे आपकी भाटीवाड़ से आए, वो सारा ट्रैफिक चिड़ा सुल्ताना से आगे आके इस एक रोड पर हो जाता है। उन तीन सड़कों पर जितना ट्रैफिक है उससे ज़्यादा ट्रैफिक इस पर है। सार्वजनिक निर्माण विभाग के लोग इसकी जांच करा लें, अगर उससे ज़्यादा सब सड़कों से ज़्यादा इस पर ट्रैफिक है, फिर भी मैं नहीं समझता कि इस, इसकी घोषणा क्यों नहीं की। दुर्भाग्य से मेरा गांव भी उसी सड़क पर पड़ता है, जैसा पिछले सत्र में हमारे शिव से आने वाले माननीय सदस्य ने अपनी पीड़ा बताई थी। कोई बात नहीं, मेरा गांव पड़ता है तो उसको छोड़ दो, चिड़ावा से और कहीं से बना दो सुल्ताना के लिए। सुल्ताना तो सबसे बड़ा गांव है झुंझुनू जिले का, उसकी सड़क जो तहसील हेडक्वार्टर को जोड़ती है, जो महत्वपूर्ण सड़क है, उसकी इस बजट में घोषणा नहीं की गई। वहाँ के अखबारों ने छापा, भास्कर ने किसने पता नहीं कि बृजेंद्र ओला को खाली रखा गया। अरे बृजेंद्र ओला को तो खाली रख दो, पर उस vidhansabha की जनता को तो खाली मत रखो।
ये, ये स्थिति जब बन जाती है तो आप क्या आशा कर सकते हैं, जनता क्या आशा कर सकती है? इस तरह की जो है राष्ट्रीय राजमार्ग, अभी मेरे सामने से बोलने वाले सदस्य छबड़ा से आने वाले तो कह रहे थे घोषित करो, वो तो घोषित किया हुआ राष्ट्रीय राजमार्ग है और आपका भी विधानसभा क्षेत्र सभापति जी उसके पास ही लगता है, ये आपका शिमला, उससे आप पचेरी थोड़ी दूरी है। जब हरियाणा सरकार ने उसको फोर लेन बना दिया तो या तो हमारे अधिकारियों के अकर्मण्यता है सार्वजनिक निर्माण विभाग के, या हमारी सरकार की सोच ये नहीं है कि हम केंद्र सरकार से पैसा लें, राष्ट्रीय राजमार्ग से जोड़ें। सिर्फ एक जिला ऐसा रह गया राजस्थान में जो राष्ट्रीय राजमार्ग से वंचित है और वो झुंझुनू जिला मुख्यालय है। आप कहाँ की बातें करते हैं, क्या वो सड़कों की बातें करते हैं, छोटी छोटी मिसिंग है कोई, क्या आपका ये विकास पथ है, ये कोई सोच को आगे बढ़ाने वाला नहीं। विकास पथ बिल्कुल वेस्टेज ऑफ मनी है। सर पंचायतों ने सीमेंट सड़क बना दी, उनको फोड़ के आप उस पर दोबारा वो बना दो। जब गांव के किसी के लिए बनानी आपको, मान लो बड़े से बड़े गांव के लिए, तो उसके लिए फोर लेन बना दो आप तहसील मुख्यालय से पाँच किलोमीटर पर। इस तरह से आप एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट को नेगलेक्ट कर रहे हो। ये न राज्य के लिए अच्छा है, न झुंझुनू जिले के लिए अच्छा है, न आपके और हमारे लिए अच्छा है। इसलिए मेरी ये पुरजोर मांग है कि उस सड़क को जो चिड़ावा से पचेरी तक है, इमीडिएटली आप उसको राष्ट्रीय राजमार्ग को सुपुर्द करें प्राधिकरण को, जिससे उस सड़क का फोर लेन का काम चालू हो सके। अध्यक्ष सभापति जी, मैं तो बहुत अनुशासन प्रिय आदमी हूँ,
प्लीज।
बैठ जाता हूँ, चलो मत बोलने दो।
नहीं नहीं, आप बोल लीजिए दो मिनट, पाँच पाँच मिनट का समय दिया था मैं, I am allowing you for more than two minutes. आप बोलिए।
पिछले दो बजट आगे एक इंच मिसिंग रोड अपने बनाई नहीं। बहुत सारे पब्लिक से वादे करके आए थे, बहुत सारे भाषण हमने दिए थे, आपके यहाँ ये करेंगे, आपके यहाँ ये करेंगे, कोई आज तक उसका परिणाम निकला नहीं। दुर्भाग्य से मैं जिस गांव से आता हूँ और जिस सड़क की मैंने चर्चा की है, उस पर बारह साल में एक दो हज़ार आठ में उस पर डामर पड़ी थी और साढ़े पाँच किलो वो मीटर उसकी चौड़ाई। आप भी कई बार वहाँ से गुजरे हो, सदन के नेता भी कई बार वहाँ से गुजरे हैं, वहाँ गए हैं। उस सड़क को महज इसलिए चौड़ा नहीं किया जाए कि वो अड़ावता की सड़क है, तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है। मेरे विधानसभा क्षेत्र में एक सैंतीस नंबर स्टेट हाईवे है, और उसको बोलचाल की भाषा में उस पर जो 269 लेवल क्रॉसिंग है, बोलचाल की भाषा में उसको गुटा गुड़ा फाटक बोलते हैं। उस पर आए दिन जाम की स्थिति रहती है, वो बिल्कुल शहर के अंदर आ गया। यहाँ बहुत बड़े पुलों की घोषणा की गई, स्टेट हाईवे है, शहर के अंदर है, जाम लगा रहता है, शहर दो तरफ बंटा हुआ है। अगर उसके ऊपर भी आरओबी की कम से कम डीपीआर बनाने की तो घोषणा आप करवा दें इस जब रिप्लाई हो। और ये जो नेशनल हाईवे की मैं चर्चा कर रहा था, मुझे उसी चिट्ठी में ये भी लिखा गया है कि इसकी डीपीआर भी इसलिए नहीं बन रही है कि इसको राज्य सरकार ने भारत उसको रा, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण को इसको सुपुर्द नहीं किया गया। तो मेहरबानी करके उसको राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण को सुपुर्द कराएं। चिड़ावा अडावता सुल्ताना रोड को जो साढ़े पाँच मीटर है, जो बहुत साल से पहले उन्नीस सौ बासठ में वो सड़क बनी हुई है सभापति महोदय, और साढ़े पाँच मीटर ही उसकी चौड़ी चौड़ाई है, उसको हो सके तो अडावता तक तो फोर लेन कराएं, आगे उसको सात मीटर चौड़ी करा के, के और जो अब आपने बजट में घोषणा की है कि हम कुछ एम डी आरों को नहीं, विलेज रोड को एम डी आर में घोषित करेंगे, एम डी आर को स्टेट हाईवे में घोषित करेंगे, तो इस सड़क को भी स्टेट हाईवे में घोषित करें। और मैंने जो विशेष रूप से जो हाईवे की बात करी है उस पर जब मंत्री जी जवाब दें तो अपना प्रकाश डालें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
मैं सभी वक्ताओं से क्षमा चाहूंगा क्योंकि करीब 60 वक्ता हैं, अतः सबको इक्वली पाँच पाँच मिनट दिए गए हैं। उसमें स्पेशली अपने विधानसभा क्षेत्र के जो अपनी प्रॉब्लम्स हैं उनको उठाएं। माननीय श्री मदन दिलावर।
माननीय सभापति महोदय, मैं ऐसे क्षेत्र से आता हूं जो राजस्थान को बहुत ज़्यादा रेवेन्यू देता है, परंतु वहां इस बजट में एक भी सड़क नहीं दी गई है। पता नहीं मैं मुझे क्यों हेमाराम जी के और अभी जो माननीय सदस्य बोल रहे थे ओला जी, उनकी श्रेणी में रखा गया है, <clears throat> उनको भी एक भी सड़क नहीं दी गई। और मेरे विधानसभा।